Dear students, good morning everyone. How are you? Good, all are fine. प्यारे बच्चों, आज हम आपको कूलाम के नियम के संबंध में बताएँगे कि कूलाम नामक वैज्ञानिक ने नियम को जानने से पहले कभी धारणा को समझने की कोशिश की। इस धारणा के संबंध में यह बताया गया कि दो बिंदु आवेश Q1 और Q2 किसी विद्युत क्षेत्र में स्थापित किए गए। It means Q1 Q2 दो आवेश विद्युत क्षेत्र में रखे गए और उनके बीच की दूरी को स्मॉल आर से प्रदर्शित किया गया। तत्पश्चात उन्होंने यह बताने की कोशिश की कि इन दो बिंदु आवेशों के बीच यदि कोई वैद्युत बल कार्य करे तो दोनों आवेशों का गुणनफल उस वैद्युत बल के अनुक्रमानुपाती होता है तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी का वर्ग वैद्युत बल लगने के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात यदि हम इस नियम को परीक्षा की दृष्टि से लिखने की कोशिश करें तो कूलाम का नियम अंडरलाइन, इस नियम के अनुसार किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल, कॉमा, दोनों आवेशों अर्थात मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है।
यदि वैद्युत क्षेत्र में रखे दो बिंदु आवेश Q1 व Q2 हैं तथा उन पर लगने वाला वैद्युत बल कैपिटल F या स्मॉल f है तो माना वैद्युत क्षेत्र में रखा पहला आवेश Q1 व दूसरा आवेश Q2 है तथा उनके बीच की दूरी स्मॉल r है। अतः F proportional Q1 into Q two upon R square या F बराबर K Q one Q two upon R square या F equal to nine into ten की power nine Q one Q two upon R square newton, जहाँ nine into ten power nine equal to one upon four pi epsilon zero है। इसमें एप्सिलॉन ज़ीरो निर्वात की विद्युतशीलता है और Q one Q to क्रमशः बिंदु आवेश हैं। इस प्रकार F बराबर one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square bracket में बंद न्यूटन। अतः प्राप्त परिणाम कूलाम के नियम का आवेश व्यंजक है और आप इस नियम को इसी प्रकार समझकर अपनी कॉपी में ड्रॉ करेंगे, समझेंगे। और यदि कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हैं। अभी भी लर्न कीजिए, समझ में ना आए तो फिर पूछें, अदरवाइज नेक्स्ट डे। तो आज का टॉपिक यहीं पर समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त, नमस्कार।